नमस्कार, जय जोहार। Chhattisgarh News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए देखते हैं आज की पंद्रह फटाफट बड़ी खबरों को।
ट्रक ड्राइवरों की हड़ताल के बीच सीएम साय ने की बैठक। सीएम साय ने बैठक में कहा, आवश्यक वस्तुओं की किल्लत नहीं होनी चाहिए, आवश्यक व्यवस्था करें, जिले में कानून व्यवस्था की स्थिति नियंत्रण में रहे, वरना ऐसी स्थिति में सीधे कलेक्टर एसपी की जिम्मेदारी तय की जाएगी। इसके अलावा कोई भ्रामक जानकारी न फैलने पाए, जनता तक सही जानकारी पहुंचे, अफवाह फैलाने वाले तत्वों पर कार्रवाई हो। छत्तीसगढ़ के सभी गांवों में बच्चों के लिए बनेगा खेल मैदान। राज्य के खेल एवं युवा कल्याण विभाग के मंत्री टंकराम वर्मा ने कहा है कि प्रदेश में खेल को बढ़ावा देने के लिए राज्य शासन की ओर से तैयारी तेज कर दी गई है। सभी गांवों में बच्चों के लिए खेल मैदान बनाए जाएंगे। मैदान के लिए भूमि चिन्हित करने का अधिकारियों को निर्देश दिया गया है। खेल अकादमियों को साधन संपन्न बनाया जाएगा। खिलाड़ियों के प्रशिक्षण का ढांचा मजबूत किया जाएगा। राम मंदिर कार्यक्रम में छत्तीसगढ़ का एक और बड़ा योगदान। छत्तीसगढ़ से 300 मैट्रिक टन चावल अयोध्या रवाना हो गया है, जिससे भंडारा तैयार किया जाएगा, जबकि अब 100 सब्जियां भी छत्तीसगढ़ से अयोध्या जाएंगी। इसकी जानकारी खुद मुख्यमंत्री Vishnu Deo Sai ने दी है। प्रदेश की अन्नदाताओं ने उनसे मिलकर 100 टन सब्जियां भेजने का प्रस्ताव दिया था, जो स्वीकार कर लिया गया है। अब जल्द ही राजधानी रायपुर से अयोध्या के लिए 100 टन सब्जियां रवाना कर दी जाएगी। छत्तीसगढ़ में आज स्कूल बंद। छत्तीसगढ़ प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के अध्यक्ष राजीव गुप्ता ने बताया कि ट्रक वालों की देशव्यापी हड़ताल के समर्थन में आज स्कूल बस और ऑटो चालकों ने भी वाहन नहीं चलाने का फैसला किया है। स्कूल बस और ऑटो वालों की यह हड़ताल केवल एक दिन के लिए है। रायपुर में पेट्रोल डीजल मिलना बंद। हिट एंड रन के नए कानून को वापस लेने की मांग को लेकर वाहन चालकों की हड़ताल के चलते प्रदेश भर में एक लाख से ज्यादा बस, ट्रक और टैंकर के पहिए थम गए। इसका असर पेट्रोल पंपों पर लंबी लंबी लाइनें के रूप में दिखा। रायपुर के 40 से अधिक पंपों में पेट्रोल डीजल खत्म हो गया है। शहर के 24 में से 20 पंप ड्राई हो गए हैं। मटन मुर्गा दुकानों को बंद करने का नोटिस। नगर पंचायत देवकर में संचालित पांच मटन मुर्गा दुकान संचालकों को नगर पंचायत सीएमओ ने नोटिस जारी कर तीन दिन के अंदर बंद करने का निर्देश दिया। इस पर संचालकों ने आत्मदाह करने की चेतावनी देते हुए सवाल किया कि आखिर हम कहां दुकान संचालित करें। शहर में दूसरे कब्जेदारियों को बख्शा जा रहा है, वहीं मटन मुर्गा दुकान के संचालकों को प्रताड़ित किया जा रहा है। छत्तीसगढ़ में छियासठ लाख अठहत्तर हजार मीट्रिक धान की खरीदी। राज्य सरकार के संकल्प पत्र के अनुसार किसानों से प्रति एकड़ 21 क्विंटल की मान की दर से धान की खरीदी की जा रही है। राज्य सरकार की ओर से अब तक किसानों से छियासठ लाख अठहत्तर हजार मीट्रिक टन की खरीदी की गई है। धान के एवज में किसानों को पंद्रह हजार दो सौ तेरह करोड़ रुपए से अधिक की राशि का भुगतान किया गया है।
छत्तीसगढ़ में गणतंत्र दिवस पर कोविड का साया। छत्तीसगढ़ में लगातार बढ़ते corona संक्रमण को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने गणतंत्र दिवस के अवसर पर सावधानी बरतने के निर्देश दिए हैं, जिसको लेकर प्रदेश के सभी कलेक्टरों ने सुरक्षा के दृष्टिकोण से आदेश भी जारी किया है, जिसमें कोविड के नियमों का कड़ाई से पालन करने की बात कही गई है। नए साल में स्वास्थ्य सुविधाओं का विस्तार। छत्तीसगढ़ में आबादी के अनुसार स्वास्थ्य सुविधाओं का विस्तार किया जा रहा है। भाजपा ने अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान की तर्ज पर हर संभाग में Chhattisgarh institute of medical science बनाने की घोषणा की है। ऐसे में प्रदेश के रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग, भिलाई, बस्तर और सरगुजा में सिम्स बनाए जा सकते हैं। छत्तीसगढ़ में बेरोजगारी भत्ता योजना के बंद होने की आशंका। पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार में चलाई जा रही बेरोजगारी भत्ता योजना के बंद होने की आशंका बनी हुई है। प्रदेश में आखिरी बार नवंबर 2023 में बेरोजगारी भत्ता की आखिरी किश्त जारी की गई थी। प्रति महीने ढाई हजार रुपए प्रदान किए जाने वाले बेरोजगारी भत्ते को लेकर अभी भी संशय बना हुआ है। ऐसा इसलिए क्योंकि बेरोजगारी भत्ते पर अभी तक आधिकारिक निर्णय नहीं लिया गया है। छत्तीसगढ़ में सेंट्रल जीएसटी की छापेमारी। छत्तीसगढ़ में नए साल के दिन सेंट्रल जीएसटी ने छापेमारी की। रायपुर के बोरिया कल्ला स्थित एक पैकेजिंग फैक्ट्री में सेंट्रल जीएसटी की टीम ने छापा मारा है। इस जांच के दौरान जीएसटी की टीम को करीब दो करोड़ छियासठ लाख का स्टॉक जब्त किया है। इसके साथ ही तंबाकू गुटखा जैसे प्रोडक्ट का रैपर बनाने वाली फैक्ट्री मालिक के घर से करीब दो करोड़ अट्ठासी लाख रुपए कैश भी मिला है। डॉक्टरों के बिना लिखे दवाओं की बिक्री पर होगी कार्रवाई। छत्तीसगढ़ में अब डॉक्टरों के लिखे बिना दर्द निवारक दवाओं की बिक्री पर सख्ती से कार्रवाई होगी। दरअसल स्वास्थ्य मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल ने राज्य के सभी शासकीय अस्पतालों में गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध कराने, औचक निरीक्षण करने, नर्सिंग होम एक्ट को और प्रभावी ढंग से लागू करने और डॉक्टरों के लिखे बिना दर्द निवारक दवाओं की बिक्री पर भी सख्ती से कार्रवाई करने के निर्देश दिए। एनएच पर वन्य जीव एवं हाथियों के लिए बनेंगे अंडरपास। नेशनल हाईवे 343 अंबिकापुर गढ़वा मुख्य मार्ग में अंबिकापुर से लेकर रामानुगंज के बीच वन्य प्राणी एवं हाथियों के आने जाने के लिए पांच स्थानों पर अंडरपास बनाया जाएगा। अंडरपास बनाने के लिए स्थल का निरीक्षण राष्ट्रीय राजमार्ग के अधिकारियों के साथ वन संरक्षक वन्य प्राणी एलिफेंट रिजर्व के डिप्टी डायरेक्टर एवं डीएफओ बलरामपुर के द्वारा मंगलवार को किया गया। छत्तीसगढ़ में आज से बदलेगा मौसम। पश्चिमी विक्षोभ के प्रभाव से न्यूनतम तापमान में हुई बढ़ोतरी से नए साल के पहले दिन ठंड थोड़ी कम रही। साथ ही रायपुर सहित विभिन्न क्षेत्रों में न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी रही। मौसम विभाग का कहना है कि पश्चिमी विक्षोभ अब भारतीय क्षेत्र से आगे बढ़ गया है, लेकिन हवा की दिशा अभी भी पूर्व दक्षिण पूर्व बनी हुई है।
सिम्स में पेयजल के लिए लगे दो वाटर कूलर, हाईकोर्ट की सख्ती का असर। बिलासपुर संभाग के सबसे बड़े अस्पताल सिम्स में मरीज और उनके परिजनों के पीने के पानी के लिए दो बड़े वाटर कूलर लगाए गए हैं। साथ ही एमआरडी सहित अन्य जगहों पर नई कुर्सियां भी लगाई गई हैं। बता दें कि सिम्स की अव्यवस्था को लेकर हाईकोर्ट ने सख्ती दिखाई है, जिसके बाद कलेक्टर अविनेश शरण लगातार अव्यवस्थाओं को दूर करने की कोशिश कर रहे हैं।
ये तो थी आज की बड़ी खबरें। डेली खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।